ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, गणेश पुराण के अनुसार भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन भगवान श्री गणेश का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन भगवान श्री गणेश का जन्मोत्सव मनाया जाता है। यह चतुर्थी भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त करने के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। मान्यता है इस दिन भगवान श्री गणेश का पूजन करने से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है, जीवन के सारे संकट दूर होते हैं और सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। इस बार यह चतुर्थी 31 अगस्त दिन बुधवार को है। बुधवार का दिन भी भगवान श्री गणेश को समर्पित है, इसलिए इस बार की चतुर्थी बहुत ही ज़्यादा खास हो गई है, क्योंकि जब भगवान श्री गणेश का जन्म हुआ था तब चतुर्थी तिथि बुधवार के दिन ही थी। और इस बार इस चतुर्थी पर तीन शुभ संयोग, रवि योग, शुक्ल योग और ब्रह्म योग एक साथ बन रहे हैं, इसलिए इस बार की गणेश चतुर्थी और भी ज़्यादा खास हो गई है। इस गणेश चतुर्थी पर वैसा ही दुर्लभ संयोग बन रहा है जैसा भगवान श्री गणेश के जन्म के समय बना था, इसलिए इस बार की चतुर्थी बहुत ही ज़्यादा खास है। इस चतुर्थी पर भगवान श्री गणेश का पूजन करने से भगवान श्री गणेश की असीम कृपा प्राप्त होगी। आज की इस वीडियो में हम आपको चतुर्थी पर बन रहे इस अद्भुत संयोग पर भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं।
इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश जी की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश अपने भक्तों के सभी विघ्नों को दूर करते हैं। अगर आपके कार्यों में रुकावट आ रही है, बनते कार्य भी बिगड़ जाते हैं या घर में सुख समृद्धि और शांति की कमी है, तो आप यह उपाय अवश्य ही करें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी जरूर करें। दोस्तों, आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं, यह उपाय आपको सिंदूर से करना है। हनुमान जी के साथ ही भगवान श्री गणेश का श्रृंगार भी सिंदूर के साथ किया जाता है। भगवान श्री गणेश को सिंदूर चढ़ाने से सभी परेशानियां दूर होती हैं। चतुर्थी के दिन अपने घर पर ही भगवान श्री गणेश को इस विधि से सिंदूर चढ़ाएं। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश की कृपा तो प्राप्त होगी ही, साथ ही आर्थिक क्षेत्र में आने वाली परेशानी और विघ्न से भगवान श्री गणेश रक्षा करेंगे। भगवान श्री गणेश को सिंदूर चढ़ाने के लिए सबसे पहले स्नान कर शुभ रंग के वस्त्र धारण करें। शुभ रंग जैसे कि गुलाबी, पीला, हरा, लाल।
ध्यान रखें, भगवान श्री गणेश का पूजन काले रंग के वस्त्र पहनकर ना करें। स्वच्छ वस्त्र धारण करने के बाद अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। भगवान श्री गणेश का आपके घर में श्री विग्रह है तो आप शुद्ध जल में गंगा जल मिलाकर उससे भगवान श्री गणेश को स्नान कराएं और स्नान के जल में थोड़ा सा एक चुटकी सिंदूर भी डाल लें। दोस्तों, अगर भगवान श्री गणेश जी की तस्वीर है तो साफ कपड़े से पोंछें। अब एक कटोरी में आप थोड़ा सा सिंदूर लें। सिंदूर में आप शुद्ध घी मिलाएं। शुद्ध घी ना हो तो गंगा जल या फिर शुद्ध जल मिला लें। अब अपनी अनामिका उंगली पर थोड़ा सा सिंदूर लें और इससे भगवान श्री गणेश जी के मस्तक पर तिलक करें। दोस्तों, तिलक करते समय आपको इस खास मंत्र का जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है: सिंदूर शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चैव सिंदूर प्रतिग्रहताम। फिर से एक और बार मंत्र सुन लीजिए। सिंदूर शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चैव सिंदूर प्रतिग्रहताम। दोस्तों, गणेश पुराण में वर्णित है कि इस मंत्र का जाप करते हुए लाल रंग के सिंदूर का भगवान श्री गणेश जी के मस्तक पर तिलक करने से भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त होती है और आर्थिक क्षेत्र में आने वाली परेशानियां और विघ्न से भगवान श्री गणेश रक्षा करते हैं। दोस्तों, हो सके तो आप रोजाना भगवान श्री गणेश का इस मंत्र का जाप करते हुए सिंदूर से तिलक अवश्य करें। रोजाना नहीं कर सकते तो हर बुधवार और चतुर्थी पर इस तरह भगवान श्री गणेश का तिलक अवश्य ही करें। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं। इस तरह भगवान श्री गणेश के तिलक करने के बाद आप अपने मस्तक पर भी अवश्य ही सिंदूर से तिलक करें। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, अगर आपके कार्यों में बाधा आ रही है, कोई कार्य संपन्न नहीं हो पा रहा, बनते हुए कार्य भी बिगड़ जाते हैं, तो आप चतुर्थी पर सिंदूर का यह एक और उपाय अवश्य करें। इस उपाय को करने के लिए आप एक शुद्ध घी का दिया बनाएं। शुद्ध घी ना हो तो डालडा घी या जिस भी घी का आप भगवान के सामने दिया जलाते हैं वह दिया तैयार कर लें। अब इस दिए में आप सिंदूर मिला दें। दोस्तों, आपको जो घी है उसे लाल रंग का करना है। अब इस दिए को आप भगवान श्री गणेश जी के सामने रखकर जलाएं।
दिए को थोड़े से साबुत चावल नीचे रखने के बाद उसके ऊपर दिया रखकर आपको यह दिया भगवान श्री गणेश के सामने जलाना है। दिया जलाने के बाद भगवान श्री गणेश को गेंदे के फूल चढ़ाएं। गेंदे के फूल ना हो तो कोई भी फूल चढ़ाएं और गुड़ का भोग लगाएं। दोस्तों, अगर गुड़ ना हो तो कोई भी फल मिष्ठान या फिर शक्कर का आप भगवान श्री गणेश को भोग लगाएं। दोस्तों, इसके बाद अब आप भगवान श्री गणेश जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः। मंत्र का जाप करने के बाद आप भगवान श्री गणेश से सभी विघ्न बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से व्यक्ति के सभी कार्य संपन्न हो जाते हैं, कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती हैं। दोस्तों, अगर आप परीक्षा देते हैं और परीक्षा में मेहनत के अनुसार फल नहीं मिल रहा, परीक्षा में सफलता नहीं मिल पा रही, तो आप चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में जाकर सिंदूर का दान करें। ऐसा करने से आत्मविश्वास में वृद्धि होती है और किसी भी तरह की परीक्षा में मेहनत से अधिक सफलता मिलती है। सिंदूर दान करने के लिए आप मंदिर में जाकर पंडित जी को सिंदूर दे सकते हैं, या अगर कोई लेने वाला ना हो तो आप भगवान श्री गणेश जी के चरणों में थोड़ा सा सिंदूर रखाएं। अगर आपके घर के आसपास सिंदूरी गणेश जी का मंदिर है तो आप यह सिंदूर गणेश जी के चरणों में ना रखकर गणेश जी पर सिंदूर अर्पित करें। यानी कि जैसे बजरंगबली को चोला चढ़ाया जाता है, ऐसे ही आप सिंदूर का चोला गणेश जी को चढ़ाएं। ऐसा करने से परीक्षा में सफलता मिलती है और नौकरी लगने के योग बनते हैं। जिन पति पत्नी के आपसी संबंध खराब हो रहे हैं, आपसी प्रेम कम होता जा रहा है, अनबन बढ़ती जा रही है, वैवाहिक जीवन ठीक नहीं चल रहा, तो आप सिंदूर से ये आसान सा उपाय अवश्य करें। उपाय करने के लिए आपको चतुर्थी की रात को सिंदूर को एक कागज में रखना है और इसकी पुड़िया बनानी है और दो कपूर की टिकिया लेनी है। सोते समय पत्नी अपने पति के नीचे सिंदूर की यह पुड़िया रख दें और पति अपनी पत्नी के तकिए के नीचे कपूर की ये दो टिकिया रख दें। अगर दोनों पति पत्नी मिलकर यह उपाय नहीं कर सकते तो दोनों में से कोई एक भी पति या पत्नी भी यह उपाय कर सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि पति के तकिए के नीचे तो पुड़िया में बांधकर सिंदूर रखना है और पत्नी के तकिए के नीचे दो कपूर की टिकिया रखनी है। रात को तकिए के नीचे इन्हें रखकर सो जाएं और भगवान श्री गणेश से वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने की प्रार्थना करें।
अगले दिन प्रातः उठने के बाद ये सिंदूर की जो पुड़िया है इसे घर से बाहर कहीं फेंक दें और जो कपूर है इसे आप अपने बेडरूम से बाहर निकालकर जला दें। इसे घर से बाहर जलाने की जरूरत नहीं है, बस बेडरूम से जिस रूम में आप सोते हैं उस रूम में ना जलाएं, उससे बाहर निकालकर आपको यह कपूर जलाना है। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से वैवाहिक जीवन में आ रही परेशानियां दूर होती हैं और पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। दोस्तों, सिंदूर से करने वाले इन आसान से उपायों को कर आप इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। इन उपायों को करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से विघ्न बाधाओं से मुक्ति मिलती है और कष्टों से छुटकारा मिलता है, आर्थिक समस्या भी दूर होती है। दोस्तों, वैसे तो चतुर्थी पर यह उपाय आप दिन या रात में किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन चतुर्थी पर मध्याह्न के समय का यानी कि दोपहर का बहुत महत्व होता है। माना जाता है चतुर्थी पर दोपहर के समय भगवान श्री गणेश की पूजा करने से भगवान श्री गणेश सबसे जल्दी प्रसन्न होते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.